Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम है Sumit Rathi और आप सभी मेरे साथ हैं इंडिया के नंबर वन स्टडी चैनल, इसका नाम है Unacademy UPSC. दोस्तों तारीख है 20 मार्च, समय सुबह के मॉर्निंग पाँच बजे। पाँच बजे हम क्या करते हैं, करंट अफेयर के पांच क्वेश्चन। सो पांच के पांच क्वेश्चन हम मॉर्निंग में करते हैं दोस्तों। cse 2020 के लिए क्वेश्चन बहुत ही आपके इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सुमित टेन मेरा कोड है, इसका इस्तेमाल करके आप अनअकैडमी पे डिस्काउंट ले सकते हैं। कैसे ले सकते हैं, देखो टू ईयर का अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन वैसे कॉस्ट है उसकी एटी थाउजेंड, बट अभी अनअकैडमी के लिए द्वारा एक स्पेशल ऑफर में आपको दिया जा रहा है सिर्फ फिफ्टी टू थाउजेंड में। और इसमें भी अगर आप मेरा कोड यूज करते हो S U M I T capital ten without space, तो you will get instant discount and this course you will get it forty three hundred, forty three thousand and two hundred rupees. आपको ये कोर्स सिर्फ इतने में मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, <clears throat> चलिए दो तारीख से हमने यूट्यूब पर फ्री क्लासेस स्टार्ट की थी upsc एज के नाम से, crack prelims in the seventy five days. So ये हमारा प्रोग्राम ऑलरेडी चल रहा है। साथ ही साथ मैंने प्लस पर भी क्लास स्टार्ट की है आपका नौ से दस पे नाइन ए एम पर अनअकैडमी पर ये क्लासेस हमारी चल रही है अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पर, और इस पे भी आप डिस्काउंट ले सकते हो। As I told you two year का सब्सक्रिप्शन ओनली फिफ्टी टू थाउजेंड में अभी स्पेशल ऑफर के तहत, बट ये आपको फोर्टी थ्री टू थाउजेंड में मिल सकता है अगर आप रेफरल कोड में क्या कोड यूज करें, आप सुमित टेन, सुमित टेन आप यूज कीजिए and you will get ten percent discount. Okay, so दोस्तों कोरोना वायरस आपको पता है, कोरोना गो कोरोना, तो कोरोना वायरस जो है बहुत फैला हुआ है और इससे संबंधित कुछ सवाल है वो मैंने आपको यहाँ पर पूछने हैं। So corona virus are zoonotic meanings that they are, they are transmitted between the animals and the peoples. Hundred times मैं आपको बता चुका हूँ, फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही है। There are large family of virus that cause illness such as the Middle East respiratory syndromes and severe acute. और ये जो मीरस कोव है और सरस है, ये दोनों एक ही तो भाई हैं आपस में, सेम ही चीज है, कोई अलग नहीं है। Corona virus <coughs> are named for the crown like spikes that protrude from their surface resembling the sun corona. देखो आप देखोगे ना यहाँ पर ये, ये जिस प्रकार के जो वायरस है इसमें इस प्रकार के साइन दिख रहे हैं और ऐसा लगता है कि सूरज का जो सूर्य का कोरोना होता है उससे मिला, इसलिए इसका नाम रखा गया कोरोना वायरस। सो तीनों के तीनों स्टेटमेंट इसके अंदर सही है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो all of the three are correct. So D is the right option. ठीक है, तो कोरोना वायरस एक लार्ज फैमिली का वायरस है दोस्तों, जिसके कारण आपकी बहुत सारी जो बीमारियां हैं वो होती है। अगर मैं बात करूं तो Middle East respiratory syndrome, MERS और सरस दोनों ही कोरोना वायरस के ही भाई हैं। तो कोरोना वायरस के ही भाई हैं मीरस और सरस, उसी बीमारी का एक ये रूप है आपके, है ना। अब ये जो नाम अभी जो वायरस चला हुआ है, ठीक है, <coughs> कोरोना वायरस का दो रूप ऑलरेडी हम देख चुके हैं, पहला है मीरस और दूसरा क्या है सारस। अब ये जो देख रहे हो ना आप कोविड नाइनटीन, ये एक अलग वायरस है, कोविड, कोरोना, वी मतलब वायरस, डीज मतलब डिजीज, इसलिए इसको कोविड नाइनटीन इसलिए क्योंकि 2019 में आया है। तो ये इसके सिम्टम्स हैं दोस्तों। तेज फीवर होगा आपको, ड्राई कफ होगी, याद रखना, सांस लेने में दिक्कत होगी और सोर थ्रोट, आपका गला जो है वो सोर रहेगा। ये अगर सिम्टम्स हैं तो it can कोज, ये आपको कोरोना वायरस हो सकता है, कोविड नाइनटीन हो सकता है, बट श्योर नहीं है, आप डरना बिल्कुल भी आपको नहीं है। So these are the symptoms of आपका कोरोना वायरस। फीवर बहुत ज्यादा होगा। Novel corona virus is a new strain that has not been previously identified in the humans. पहले ह्यूमंस में इसकी पहचान नहीं हुई थी। Corona virus are basically zoonotic in nature, meaning that they, they are transmitted between animals and the peoples. ये एनिमल और पीपल के बीच में ट्रांसमिट हो सकते हैं, ये बात भी हमने देख ली है। ओके, अभी तक कोरोना वायरस की वजह से कोई वैक्सीन जो है अभी तक बनी नहीं है जिससे आप कोरोना वायरस को डिटेक्ट कर सको। This is basically the timeline. Thirty first दिसंबर को चाइना के अंदर पहली बार ये जो है W H O to several pneumonia cases, China alert W H O to several pneumonia cases. तो सबसे पहले थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ये ऑब्जर्व किया था, उसके बाद ये पूरी एपिडेमिक आप देख सकते हो किस प्रकार से। Several known coronavirus are, uh, circulating, circulating in the animals that have not yet infected humans. कई जात कोरोना, कोरोना वायरस जानवरों में घूम रहे हैं जो अभी तक मनुष्यों को संक्रमित इन्होंने नहीं किया था। While antibiotic does not work against the virus, researchers are testing drugs that could disrupt the viral proteins and stop <coughs> the infection. अभी तक कोई दवाई नहीं बनी है जो इस पर काम करे, बट रिसर्चर अभी भी ऐसा कुछ कर रहे हैं, दवाई बना रहे हैं ताकि इसके प्रोटीन पर वो हमला कर सके और इसके इन्फेक्शन को क्या कर सके दोस्तों, रोक सके। राष्ट्रीय क्रेच योजना, नेशनल क्रेच योजना, इसको हम देखो पहले बोलते थे राजीव गांधी योजना के नाम से हम जानते थे, अभी बताऊंगा मैं आपको। पहले देख लेते हैं कौन सी स्टेटमेंट इसके बारे में सही है। पहला, it aims to provide day facility to children, children of the age group six month to the six days of the working mother, है ना। It is centrally sponsored scheme and Ministry of Women and Child Development conducts the third party evaluation of the implementation of the scheme. देखो पहली बात भी बिल्कुल सही है, जिन बच्चों, जो महिलाएं होती हैं उनके छोटे बच्चे होते हैं, जब वो काम पे जाती हैं तो उनकी केयर, उन बच्चों की केयर प्रोवाइड करने के लिए एक जो आपके चर, क्रेच जो होते हैं इनकी स्थापना की गई है। ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, केंद्र सरकार के द्वारा चलाई गई है। बाद में इसको ICD integrated child development scheme के अंदर में रख दिया गया था। बाकी मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन नहीं करती ये काम, कौन करता है दोस्तों? ये जो काम है आपका लास्ट में लिखा हुआ है ना, ये काम नीति आयोग करती है, थर्ड पार्टी वैल्यूएशन नीति आयोग करती है। सो तीसरा स्टेटमेंट गलत है, फर्स्ट एंड टू सही है, यानी कि C is the right answer, है ना। तो अर्लियर इसका नाम था Rajiv Gandhi national creche scheme is being implemented, central sponsored scheme थी, through the state and union territories को लॉन्च किया गया था। ये कुछ रिपोर्ट है, ये बताया गया था 2015 के अंदर नंबर ऑफ क्रेच जो थे इतने थे, बाद में जनवरी 2019 में घट गए, मतलब 68.6% डिक्लाइन हुआ था। तो ये अलग-अलग रिपोर्ट है जिसके बारे में बताया गया था। 2017 में national creche scheme was brought under ICDS, integrated child development scheme के अंडर में इसको लेके आया गया।
Monitoring of implementation of the scheme is being undertaken through the meeting and video conferences with the official of the state government and union territory. Video conference के द्वारा दोस्तों इसकी मीटिंग जो है ऑफिशियल्स की वो आपस में होती है, वो इस पर निगरानी बनाए हुए हैं। Ministry officials <coughs> undertake field visit to ascertain the status of implementation of the scheme. मंत्रालय के अधिकारियों ने योजना के कार्यान्वयन की स्थिति को पता लगाने के लिए क्षेत्रों का दौरा भी इसके अंदर किया है। तो ये था to provide the day care facilities for the children 6 month to 6 years of the working mothers in the community, to improve the nutrition and health status. ये इनका सबका अलग अलग आपको बताया जा रहा है क्या क्या किसका बेसिकली आपका पर्पज था, तो वो पूरी बात जो है यहाँ पर आपको बताई जा रही है। ओके गाइस, चलिए आगे आपसे क्या कह रहा है, to improve the nutrition and the health health status of the children, to promote the physical and the cognitive <coughs> social and emotional development, holistic development of children, to educate and empower the parents. Okay, ये सारे सारे इसमें क्या है, ये आप देख सकते हो कौन इसको मॉनिटरिंग करता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, स्टेट लेवल पर, जोनल, आईसीसीडब्ल्यू हेडक्वार्टर, ये है सारे के सारे। और नीति आयोग जो है वो इसका थर्ड पार्टी इवेल्युएशन जो है वो करती है। अगली बात करते हैं दोस्तों <coughs> भूमि राशि पोर्टल। भूमि राशि portal comes under which of the following ministry, किस मंत्रालय के अंडर में आती है? तो बता दूं आपको मैं, ये ना तो इसके अंडर में आती है, ना इसके अंडर में आती है, ना इसके अंडर में आती है, तो इसलिए सही जवाब होगा डी, नन ऑफ these. ये मिनिस्ट्री ऑफ हाईवेज के अंडर में आती है, है ना। देखो भूमि का अधिग्रहण करने के लिए, भूमि का रोड बनाने हैं तो लैंड एक्विजिशन होगा, उसी के लिए पोर्टल बनाई गई थी जिसका नाम था भूमि राशि पोर्टल। ठीक है, तो ये गलत हो गया। Bhoomi Rashi portal was launched a major e governance initiatives of the ministry of road and transport and highway. Okay, इनके द्वारा ये किया गया था, मैंने बता दिया आपको, ताकि जो ये लैंड एक्विजिशन प्रोसेस है, जो भूमि अधिग्रहण है, उसको आसानी से किया जा सके, वो त्रुटि मुक्त रहे और पारदर्शी प्रोसेस रहे। ठीक है, तो ये इनिशिएटिव्स है। तो यहां पर देखो, देख सकते हो भूमि राशि, a web portal for the land acquisition. ठीक है, The portal has been integrated with the Public Financial Management System PFMS for depositing the compensation in account of the affected and interested person on a real time basis. इसको पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम के साथ जोड़ा गया है ताकि इसको डायरेक्ट रूप से मॉनिटर किया जा सके। अगला दोस्तों ये आपका क्वेश्चन आया, सॉरी, अगला दोस्तों है ये एपिडेमिक वर्सेस पेंडेमिक। एपिडेमिक और पेंडेमिक में क्या अंतर है? देखो एपिडेमिक क्या होता है, एपिडेमिक वो बीमारी होती है, ऐसा डिजीज जो एक्टिवली स्प्रेड कर रहा हो और जो लगभग आपका आउट ऑफ कंट्रोल हो, that is known as epidemic, है ना। पेंडेमिक का मतलब होता है कि it is related to the geographical area, है ना, and describe disease that affects a whole country और the entire world. जो पेंडेमिक का मतलब है जो पूरे एंटायर वर्ल्ड को जिसने प्रभावित कर दिया हो, पूरे दुनिया को प्रभावित कर दिया, उसको हम बोलते हैं पेंडेमिक। ठीक है गाइस, चलिए सबसे ज़्यादा इन पे हैं ग्रीन प्लेसेस के ऊपर, यहाँ तो मतलब हद मार बहुत ज़्यादा केसेस जो हैं आपके सामने देख रहे हैं। इसी संबंधित सवाल है, with respect to the declaration of the disease as a pandemic consider the following statement. कह रहे हैं a decision, a disease will be declared as the pandemic when it spreads to more than 52 country. ऐसा कुछ नहीं है। Ebola virus which, which spreads rapidly in 2015 was not declared as a pandemic at that time. हाँ बिल्कुल सही है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ ये 25 से 26 देशों में गया था, तो इसीलिए इसको हमने पेंडेमिक, हालांकि जान बहुत गई थी इससे, बट स्टिल इसको पेंडेमिक डिक्लेयर नहीं किया जो कोरोना वायरस को हम कर चुके हैं। WHO has the final say in declaring the disease, ये बात भी बिल्कुल सही है, WHO का ही फाइनल से होता है। सो सेकंड एंड थर्ड सही है, फर्स्ट आपका गलत है, तो ये हो गया आपका बी सही option. According to the World Health Organization, a pandemic is declared when a new disease for which the people do not have immunity spreads around the world beyond the expectation. कोई भी ऐसी नई बीमारी जिसके प्रति लोगों के अंदर इम्यूनिटी ना हो, रोग प्रतिरोधक क्षमता ना हो, वो जल्दी से स्प्रेड करे, उसको हम बोलते हैं पेंडेमिक डिजीज। ओके, और WHO जो है कोई ऐसे थ्रेशोल्ड नंबर उन्होंने फिक्स नहीं किया है कि कितने देशों में फैलेगा तभी हम ऐसा बोलेंगे। हालांकि हम बात करें जैसे सारस कोरोना वायरस था 2003 में हुआ था, 26 कंट्रियों में फैला था, बट स्टिल हमने इसको पेंडेमिक डिक्लेयर नहीं किया था। लेकिन कोरोना वायरस को हम पेंडेमिक डिक्लेयर कर चुके हैं, मतलब ये बियॉन्ड द बॉर्डर और आउट ऑफ कंट्रोल जो कि बहुत सारे राज्यों के, बहुत सारे देशों के अंदर ये फैल रहा है। इबोला वायरस ने भी बहुत जानें ली थी, बट स्टिल इस कॉन्टिनेंट के अंदर हमने इसको तब भी एंडेमिक ही एंडेमिक डिक्लेयर किया था, इसको पेंडेमिक नहीं बताया था हमने। उद्यम सखी एक नई पोर्टल मैंने बताया था, अभी अभी लॉन्च की गई है आपका वर्ल्ड इंटरनेशनल वुमेन्स डे के ऊपर। तो it is an initiative of ministry of micro and small medium enterprises, MSME, बिल्कुल सही बात है। और इसका एम क्या है, to encourage the women entrepreneurs by helping them to start, build and grow business. दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं दोस्तों, बहुत है ना। ये एक बार <coughs> एक बार दोस्तों देख लेना, मैंने आपको पढ़ाया भी था, बाकी एक बार आप रीड कर लोगे आपको पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। बाकी ये मेरी यार इंस्टाग्राम है, आप मेरे को फॉलो कर सकते हो, ये टेलीग्राम पेज है, आप फॉलो कर सकते हो, ये मेरी जीमेल आईडी है, यहाँ पर आप मेरे को मेल ड्रॉप कर सकते हो। 2 ईयर का अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन यार सिर्फ और सिर्फ आपको 80,000 में मिल रहा है दोस्तों, सिर्फ 80,000। इससे सस्ता क्या लोगे यार, 50 रुपीज़ अ डे 2 साल के लिए आपको लग रहे हैं, एंड इट्स योर लाइक उड़ान, आपके सपनों की उड़ान है, तो इसमें पीछे मत हटो दोस्तों। 52,000, और इसमें भी अगर आप मेरा रेफरल कोड में इस्तेमाल करते हो ना सुमित 10, तो ये भी आपको कितने में मिलेगा, 43,200 के अंदर, ठीक है। कुछ नहीं करना, अनअकैडमी की लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लो, गोल में upsc चूज करो, गेट सब्सक्रिप्शन। इसके बाद में 2 ईयर का सब्सक्रिप्शन आपको लेना है, यहाँ प्रोमो कोड में डाल देना सुमित 10, आप देखोगे यहाँ आपका कोर्स जो है घट के हो जाएगा 52,000 रुपीज़ से घट के आपका कितना हो जाएगा 43,200। जैसे हो जाए अप्लाई करके उसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट, आप पेमेंट कर सकते हैं and you will subscribe this course. जैसे ही आपका ये कोर्स ज्वाइन हो जाए, you just drop me a mail और you can drop me a message on where, on Instagram, okay, and I add to the group, और फिर हम आपकी पर्सनल काउंसिल में कर, काउंसलिंग में करूंगा और मैं आपको मॉनिटर करूंगा throughout this process. On this note I am ending the today's video. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद।